हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया हूं। तो एक शॉर्ट अपडेट आपको देनी थी। जैसा कि मैंने लास्ट रिसेंट वीडियो में भी आपको बताया था कि Registration की डेट जो है वो एक्सटेंड होने वाली है एंड फाइनली उसकी नोटिफिकेशन हमको देखने को मिल चुकी है। तो जो इंटरमीडिएट एंड फाइनल के Registration होने वाले थे इन इवन फाउंडेशन के जो Registration होने वाले थे जून अटेम्प्ट के लिए Registration की जो लास्ट डेट 31 जनवरी थी उसे एक्सटेंड करके अब 10 फरवरी कर दिया गया है। So this is the extension, 10 days के लिए आपकी Registration date एक्सटेंड हो गई है। तो सर इसका इम्पैक्ट क्या आने वाला है? काफ़ी इंटरमीडिएट वाले बच्चे स्पेशली इस बात को पूछ रहे थे। देखिए, इंटरमीडिएट के बच्चे क्या फाइनल का एग्जाम दे सकते हैं जून के अंदर? My answer is yes, लेकिन सर उसके लिए तो ट्रेनिंग करनी होती है ना। एक ग्रुप दे सकते हैं, बोथ ग्रुप नहीं दे सकते हैं। If you want to give both group then you are not eligible. लेकिन रिजल्ट 10 फेब से पहले आना भी उसके लिए जरूरी है, जो कि मुझे लग रहा है कि ऑब्वियसली 10 फेब से पहले जो है हमको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट का कहना है सर जिसने अभी एक ग्रुप दिया है क्या वो नेक्स्ट ग्रुप दे सकता है? ऑब्वियस सी बात है वो तो दे ही सकता है क्योंकि वो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है। बात ये रहती है क्या इंटर वाला फाइनल दे पाएगा? आप सिंगल ग्रुप दे पाएंगे फाइनल का। और फाउंडेशन तो ऑब्वियस बात है कि फाउंडेशन जो है वो अपने एडमिट कार्ड के बेसिस पर, 12th का रिजल्ट तो आया नहीं होगा, उसके बेसिस पर जो है वो Registration करवा सकते हैं। अभी मार्कशीट उनको बाद में सबमिट करनी होगी। तो ये एक छोटी सी अपडेट थी। Registration date को बढ़ा दिया गया है, इससे उन लोगों को फ़ायदा मिलेगा जिनका अटेम्प्ट पहले एक्सटेंड हुआ था, तो वो अभी उनका रिजल्ट आ जाएगा, then वो Registration करवा पाएंगे। अभी के लिए इतनी अपडेट थी। Thank you very much. अगर आपने सब्सक्राइब नहीं कराया तो सब्सक्राइब करके रखिए, और भी अपडेट्स यहीं पर आने वाली है। फाउंडेशन, इंटर एंड फाइनल की काफ़ी सारी amazing marathon and ABC analysis आने वाले हैं, तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको बहुत सारे वीडियोस जो है यहीं पर मिलने वाले हैं।